Hello friends, welcome to my channel SSC study point. So guys, जैसा कि आज जो आपका हरियाणा सब इंस्पेक्टर का जो है 26 september का मॉर्निंग शिफ्ट का पेपर हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट Answer Key के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके सब इंस्पेक्टर के मॉर्निंग शिफ्ट में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Haryana Police से रिलेटेड पल पल के अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि एलिफेंटा गुफा मंदिर का नामकरण ये जो है किसके समय में हुआ था। तो देखिए एलिफेंटा गुफा मंदिर का जो नामकरण है ना ये राष्ट्रकूट के समय हुआ था, तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि विजयनगर साम्राज्य के खंडर ये जो है कहाँ पर मिले थे। तो विजयनगर साम्राज्य के जो खंडर है ये आपका हम्पी में मिला था, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद जो है मुगल शासक बहादुर शाह जफर को जो है जहाँ निर्वा निर्वासित किया गया था वह स्थान कौन सा है। तो ये बहादुर शाह मुगल बहादुर शाह जफर को जो है कहाँ पर निर्वासित किया गया था, तो ये म्यांमार में किया गया था, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि थियोसोफिकल सोसाइटी का मुख्यालय ये जो है भारत में कहाँ पर स्थापित किया गया था। तो देखिए थियोसोफिकल सोसाइटी का जो मुख्यालय है ना ये आपका अड्यार में जो है स्थापित किया गया था, तो अड्यार ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि जालियांवाला बाग हत्याकांड के बाद ये जो है किसने सर की उपाधि जो है वापस कर दी थी। तो देखिए जालियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था ये आपका 13 अप्रैल 1919 को हुआ था और इसमें जो है आपके सर की उपाधि किसने वापस कर दी थी, तो रविन्द्रनाथ टैगोर ने वापस किया था, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर जो बनी जो सेलुलर जेल है अब ये किस महापुरुष के नाम पर रखा गया है। तो ये जो सेलुलर जेल का जो नाम है ना ये वीर सावरकर के नाम पर रखा गया है, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि हरियाणा में राय बहादुर खिताब से जो है कौन सम्मानित हुआ है। तो हाल ही में राय बहादुर खिताब से जो है ये सर छोटू राम को जो है सम्मानित किया गया है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि हरियाणा के ब्रह्मोत्सव को जो है किस विभूति में जो है तत्पुरुष महासागर कहा गया है। तो ये किसे कहा गया है, तो स्वामी ज्ञान दंसी महाराज को कहा गया है, तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि मोहम्मद गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को जो है हरियाणा के किस स्थान पर हराया था, तो ये तराबड़ी में हराया था, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर पूछा गया था कि इनमें से कौन हरियाणा के राज्यपाल नहीं रहे हैं। तो देखिए ये जो जैस जयसुखाल हाथी जो है ये हरियाणा के राज्यपाल नहीं थे, तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि निम्न में से हरियाणा राज्य के संबंध में कौन सा कथन गलत है, तो गुलाम चंद कटारिया हरियाणा के है, तो ये जो कथन था ना वो आपका गलत दिया हुआ था, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि हरियाणा राज्य के एक घटना पर जो है बनी फिल्म एम एच टेन की अभिनेत्री कौन थी? तो देखिए एम एच टेन फिल्म की जो अभिनेत्री थी ये परिणीति चोपड़ा थी। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि कर्नाटक के मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई के पिता जो कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री रहे उनका नाम पूछा गया था। तो देखिए ये जो पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं कौन रहे हैं, तो ये आपका बसवराज जो बोम्मई के पिता है ना, ये पूर्व मुख्यमंत्री रहे हैं और इनका जो नाम था ये क्या था, तो एस आर बोम्मई था। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि भारत के लिए विश्व कैडेट कुश्ती चैंपियनशिप 2021 में जो है स्वर्ण पदक किसने जीता था? तो देखिए 2021 में स्वर्ण पदक जो है ये प्रिया मलिक को दिया गया था। तो ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि बैडमिंटन खिलाड़ी पीवी सिंधु का पूरा नाम क्या है? तो पीवी सिंधु का जो पूरा नाम है ना वो पुरसला वेंकट सिंधु है। तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि इनमें से कौन भारत के गृह मंत्री नहीं रहे हैं? तो देखिए भारत के जो गृह मंत्री है ये चरण सिंह नहीं रहे हैं। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि भारत सरकार के गृह मंत्रालय का मुख्यालय ये जो कहाँ पर स्थित है, तो ये आपका शास्त्री भवन में स्थित है। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि ऐसा या फिर ऐसी कौन सी जो है पहले गृह मंत्री रहे हैं जो बाद में देश का प्रधानमंत्री भी बने या फिर बनी है, तो इंदिरा गांधी जो है ये पहले गृह मंत्री भी रह चुकी थी और बाद में जो ये भारत की प्रधानमंत्री भी बनी थी। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि इनमें से कौन हरियाणा का पुलिस अधिकारी नहीं है? तो देखिए ये जो हामिद अख्तर है ना ये Haryana Police अधिकारी नहीं है। तो ऑप्शन डी कर, सॉरी बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपका बकरी का जो है वैज्ञानिक नाम पूछा गया था, तो कैप्रा एक्सप्रेस हिरकल ये जो है बकरी का वैज्ञानिक नाम होता है। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका हरियाणा का कौन सा जो जिला है ये विधिवत रूप से जो है जिला मगर पुलिस जिला है, तो ये जो आपका हांसी है ना ये विधिवत रूप से जो है आपका मगर पुलिस जिला है। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि Haryana Police की भर्ती में पीएसटी शब्द का क्या अर्थ होता है? तो देखिए Haryana Police की भर्ती में जो पीएसटी शब्द का है ना ये फिजिकल स्क्रीनिंग टेस्ट होता है। तो ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि Haryana Police शिकायत प्राधिकरण के अध्यक्ष कौन है? तो वर्तमान में जो Haryana Police शिकायत प्राधिकरण के जो अध्यक्ष हैं ये आपका यशपाल सिंघल हैं। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा के किस भूतपूर्व डीजीपी की जो है मृत्यु हाल ही में हुई थी? तो हाल ही में जो आपके मनमोहन सिंह की जो है मृत्यु हुई थी। तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि Haryana Police की मोटो जो है वो क्या है? तो देखिए Haryana Police का जो मोटो है ना वो सेवा, सुरक्षा और सहयोग है। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अब इंग्लिश के क्वेश्चन में आपको बता दूं कि ऑप्शन का जो 40 का करेक्ट आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा, ठीक है। उसके बाद 41 में जो आपका करेक्ट आंसर होता वो आपका फर्दर होता, ऑप्शन बी जो आपका यहाँ पे करेक्ट होगा, क्योंकि यहाँ पे जो आपका करेक्ट रिस्पॉन्स चुनना था तो do you want further help, option B correct हो जाएगा। उसके बाद क्वेश्चन 42 में जो आपका ए लिटिल आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। 43 में जो आपका ऑप्शन सी जो है करेक्ट आंसर होगा, एट जो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। 44 का जो ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। आप देख लेना कि आपने क्या लगाया है। उसके बाद इसका क्वेश्चन मैंने सॉल्व किया। 45 का जो मैथ का क्वेश्चन है ना 480 ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। 40 सी में जो आपका ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आपका यहाँ पे रीजनिंग से आया था तो रीजनिंग में जो आपका 336 ऑप्शन ए करेक्ट होगा। उसके बाद जो है निम्न में से कौन सी भिन्न संख्या सबसे छोटी है, तो fourteen by nineteen option B आपका यहाँ पे सबसे छोटा है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर दिया हुआ था कि निम्नलिखित में से इसमें क्या जोड़ा जाए कि 9 से भाज्य बन जाए, तो इसमें जब 3 से जोड़ोगे ना तो ये भाज्य बन जाएगा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका था कि ध्वनि तरंग का वेग सबसे अधिक किस में होता है, तो ये ठोस में होता है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि निम्नलिखित में से कौन सा जीवाश्म ईंधन नहीं है, तो देखिए जो आपका जीवाश्म ईंधन नहीं है वो आपका लकड़ी नहीं है, तो ऑप्शन डी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि कंकाल की सबसे लंबी हड्डी कौन सी होती है, तो ये फीमर होता है जो कि कान की हड्डी है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि दीवालों के अध्ययन संबंधी विज्ञान को क्या कहा जाता है, सॉरी शैवाल है, ठीक है, तो शैवालों के अध्ययन संबंधी जो विज्ञान की शाखा है ये फाइकोलॉजी को कहा जाता है, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे, सॉरी बी जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है, तो प्रोटॉन का जो एच युकावा दिया हुआ था, तो देखिए ये जो आपका फोटोन का जो दिया हुआ था ना ये आविष्कार एच युकावा ने नहीं किया था, तो ऑप्शन सी आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में राज्य कर्मचारी चयन आयोग का प्रावधान किया गया है, तो देखिए राज्य कर्मचारी चयन आयोग का जो प्रावधान है ना ये आपका अनुच्छेद 318 में किया गया है, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका देखिए इनमें से कौन हरियाणा राज्यसभा का सदस्य नहीं है, तो ये जो दुष्यंत गौतम है ना ये हरियाणा के राज्यसभा के सदस्य नहीं है, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि इंग्लैंड केवल चुनाव के दिनों ही जो है स्वतंत्र होता है, यह कथन किसका है, तो ये जो कथन था ये रूसो का कथन था, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। प्रत्यक्ष लोकतंत्र के द्वांत ये जो है किसे कहा जाता है, तो ये प्लेबिसाइट को कहा जाता है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा के किस जिले में विधायक पद जो है आरक्षित जाति के लिए आरक्षित नहीं है, तो देखिए ये जो दादरी जो आरक्षित जाति है ना इसके लिए विधायक पद जो है आरक्षित नहीं होता है, तो दादरी जो है आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका था कि निम्नलिखित स्थानों में हरियाणा का सबसे बड़ी अनाज मंडी कहाँ पर स्थित है, तो देखिए हरियाणा में जो सबसे ज़्यादा अनाज मंडी जो है ये आपका नीलखेड़ी में जो है स्थित है, तो नीलखेड़ी जो है आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाए। नेक्स्ट आपका था कि खेला होबे शब्द ये जो है किस राज्य के चुनाव में प्रसिद्ध हुआ, तो देखिए ये जो पश्चिम बंगाल का जो चुनाव हुआ था जिसमें जो है खेला होबे शब्द जो है ये प्रयुक्त किया गया था, तो ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर था कि आकाशवाणी के निर्देशक 2021।
इक्कीस में कौन है? तो वर्तमान में जो आकाशवाणी के निर्देशक हैं ये राजीव यादव हैं, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग के अध्यक्ष भोपाल सिंह खदरी हैं और यहाँ खदरी से जो है क्या अभिप्राय है? तो देखिए खदरी का जो मतलब होता है ना वो गोत्र का नाम है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा में जो है सो सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो ये मानीराम जो है मंछुला है, तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा के राज्यपाल बंडारू दत्तात्रेय ये जो है किस क्रम के हैं? तो देखिए हरियाणा के जो राज्यपाल बांडू जो दत्तात्रेय हैं ये आपके कितने नंबर के हैं? तो अठारहवें नंबर के हैं, तो ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि उत्तराखंड राज्य में कौन ऐसी मंत्री है जिनका संबंध हरियाणा से है? तो देखिए ये जो बिशन सिंह है ना, इनका जो संबंध है ये हरियाणा से, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा के ऐसे कौन से सांसद है जिनके पिता की मृत्यु हाल ही में हुई थी? तो हाल ही में जो है रतनलाल कटारिया की जो है मृत्यु हुई थी, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा के गृह मंत्री की प्रमुख विशेषता क्या है? तो हरियाणा के गृह मंत्री की जो प्रमुख विशेषता है वह पुलिस अधिकारी रह चुके हैं, तो ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि गेहूं की फसल को बोते समय कितना तापमान चाहिए? तो 15 डिग्री सेंटीग्रेड से 18 डिग्री आपका होना चाहिए, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक लीग द्वारा जो है कौन सी योजना अमल से नहीं लाई जा रही है? तो ये आपका कृषि भूमि की खरीद जो है ये नहीं लाया जा रहा है, तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा। हरियाणा के हिसार में राष्ट्रीय जो अश्व अनुसंधान केंद्र है ये कब खोला गया था? तो देखिए हरियाणा में जो राष्ट्रीय अश्व अनुसंधान केंद्र है ये आपका 7 जनवरी 1986 को खोला गया था, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा के वन संतोर किस जिले में स्थित है? तो ये आपका यमुना नगर में स्थित है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। इसके बाद था कि फिल इन द ब्लैंक्स और कुंजी के आप कर्सर को एक रेखा आदि या अंत में पहुंचा सकते हैं। तो देखिए होम और जो आपका एंड कुंजी के आप कर्सर को जो है एक रेखा आदि का अंत में जो है पहुंचा सकते हैं, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका था कि सॉफ्टवेयर टेक्स्ट आधारित दस्तावेज जैसे जो आपके ब्राउज़र बनने के लिए क्या होता है, तो ये डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम होता है, तो ऑप्शन डी करेक्ट होगा। उसके बाद जेनेरिक शब्द हार्डवेयर के किस टुकड़े से संबंधित है, तो ये आपका निर्देश से संबंधित है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि वैक्सपेल जो कुंजी कर्सर है ये अक्षरों शब्द को मिटाती है, तो किस शब्द को मिटाती है? तो बाएं के जो शब्द होते हैं ना उसे मिटाता है। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि व्यक्तिगत उप, उपयोगकर्ताओं के अपने डेस्कटॉप कंप्यूटर होते हैं जो एक अधिक केंद्रित कंप्यूटर से जुड़े होते हैं, तो ये किस प्रकार के कंप्यूटर से जुड़े होते हैं? तो ये नेटवर्क सर्वर जो है वो कहलाते हैं, तो नेटवर्क सर्वर आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि फिल इन द ब्लैंक्स बस केवल सीपीयू का जो है रैम को जोड़ता है, जिसमें केवल मेमोरी जो है वो पटे, पते रहते हैं, तो ये जो है क्या जोड़ता है? तो एड्रेस जोड़ता है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा।
नेक्स्ट आपका रीजनिंग से था कि यदि हेल्प को पाँच है तो बेल का कोड क्या रहेगा, तो चार रहेगा। ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। जर्मन विज्ञान सभा की संघीय सभा को क्या कहा जाता है, तो ये आपका क्या कहा जाता है, तो बुंडेस्टैग कहा जाता है। तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। ब्रिटिश काल के दौरान हरियाणा में पंजाब का जो है भाग कौन बना था, तो ये कब बना था, तो अठारह सौ अंठावन में बना था। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद आपका यहाँ पर आया था कि वेज पर जो है प्रत्येक वेबसाइट का दस्तावेज की आधार इकाई है जिसमें सूचना होती है, तो ये किसमें सूचना होता है, तो वेब पेज में होता है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद जो आपका यहाँ पर चौबीस, छत्तीस और चालीस का एलसीएम ज्ञात करना पूछा गया था, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो थ्री सिक्सटी हो जाएगा। उसके बाद वार्षिक सांस्कृतिक समारोह का लक्ष्य ये जो है बढ़ावा देना है, किस पर रखा गया था, तो ये आपका मार्शल आर्ट एवं लोक कला पर जो है बढ़ावा देना रखा गया था। ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आया था कि किम्बरले ये जो किस लिए प्रसिद्ध है, तो ये हीरे की खान के लिए प्रसिद्ध है। ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। भारतीय दंड संहिता भारत में कब लागू हुआ था, तो ये आपका अठारह सौ साठ में लागू हुआ था। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। भारत का कोई नागरिक उगांडा का हत्या कर देता है यदि वह भारत के किस स्थान पर है जहां वह पाए जाएं, वो हत्या के लिए निर्वाचित और दोषी सिद्ध किया जा सकता है, तो भारत उसे जो है युगांडा को सौंपेगा, जो है आपका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद था कि भारत सरकार के जम्मू कश्मीर से जो है धारा तीन सौ सत्तर समाप्त करने का कानून कब पास किया गया था, तो ये पाँच अगस्त दो हज़ार उन्नीस में पास किया गया था। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। जब कोई अपराध किया जाता है तो कौन से निम्नलिखित क्रिया को जो है पुलिस अपराध की जांच से जो है अपनाती है, तो देखिए ये जो आपका कौन सी अपनाती है, तो केवल अपराध की जांच होती है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि पुलिस एक्ट निर्माण सॉरी निर्माण कमेटी के अध्यक्ष कौन है, तो पुलिस एक्ट निर्माण कमेटी के जो अध्यक्ष है वर्तमान में ये श्री सोसी सोरी बा, सोराबजी हैं, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि इनमें से कौन भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नहीं रहे हैं, तो देखिए जे एन दीक्षित ये जो है भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार जो है वो नहीं रहे हैं, तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका आया था कि ऑपरेशन मुस्कान ये जो है कब शुरू की गई थी, तो ये दो हज़ार बारह में शुरू किया गया था। उसके बाद आपका नारायण मेगन ये जो है किस प्रकार के भारतीय नृत्य कला के प्रसिद्ध कलाकार थे, तो ये कुचिपुड़ी के जो है प्रसिद्ध कलाकार थे। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद छियासी का ऑप्शन सी करेक्ट होगा। सत्तासी का जो आपका दोमट जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। पाई जाने वाली भारी मिट्टी का क्या कहलाती है, तो ये दोमट कहलाता है। उसके बाद मोहम्मद गजनवी ने हरियाणा के यानेसर पर जो है कब आक्रमण किया था, तो ये एक हज़ार चौदह में जो है आक्रमण किया था। नेक्स्ट आपका देखिए अंधकार अनुकूलम समय की बनी सॉरी कमी वाले लोगों को जो है बढ़ जाती है? तो विटामिन ए से जो है बढ़ जाता है, विटामिन ए की कमी से। तो ऑप्शन ए आपका करेक्ट होगा। हरियाणा के पंचकुला जिले में IT park कब स्थापित किया गया था? तो ये 2005 में स्थापित किया गया था। ऑप्शन डी करेक्ट होगा। सूचना का अधिकार अधिनियम ये जो किस वर्ष लागू किया गया था? तो ये 2005, 19 मार्च 2005 में जो सूचना का अधिकार लागू किया गया था। तो ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट आपका एक मैथ से आता था जिसका आपका 10 जो ऑप्शन बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर एक और आपका रीजनिंग से आया था, तो पीला ऑप्शन बी आपका करेक्ट हो जाएगा। उसके बाद इस क्वेश्चन का मैथ का जो करेक्ट आंसर होगा वो 26 होगा। नेक्स्ट आपका 95 का जो करेक्ट आंसर होगा वो 25 होगा, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। हरियाणा में हाल ही में कौन सा वन महोत्सव मनाया गया है? तो ये बहत्तरवां वन महोत्सव मनाया गया है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। इनमें से किस क्रिकेटर को राजीव गांधी खेल रत्न से सम्मानित किया गया है? तो ये रोहित शर्मा और विराट कोहली को जो है सम्मानित किया गया। रोहित शर्मा को जो है 2020 में सम्मानित किया गया था और 2018 में जो है ये विराट कोहली को सम्मानित किया गया था। तो ऑप्शन सी जो है आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका देखिए हरियाणा के गठन के समय जिलों की संख्या कितनी थी? तो सात थी उस समय, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। भारतीय रिजर्व बैंक के वर्तमान गवर्नर कौन है? तो ये शक्तिकांत दास है, तो ऑप्शन ए आपका यहाँ पे करेक्ट, सॉरी सी जो आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आपका यहाँ पर आता है कि हरियाणा में राष्ट्रीय आर्द्र भूमि संरक्षण कार्यक्रम के अंतर्गत कितनी आर्द्र भूमि को जो है मान्यता दिया गया है? तो ये दो आर्द्र भूमि को जो है मान्यता दिया गया है, तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। तो आशा करता हूँ दोस्तों कि आपको जो हंड्रेड परसेंट एक्यूरेट Answer Key मिल गया होगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और इसका आपको पीडीएफ चाहिए तो मैं टेलीग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप इसका पीडीएफ ले सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.